हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अर्धवृत्त का कोण समझेंगे कि अर्धवृत्त जो होता है उसके द्वारा जो परिधि पर कोण बनता है वो कितने अंश का कोण बनता है, इसके बारे में यहाँ समझेंगे और इस पे एक एग्जाम्पल भी लगाएंगे जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अर्धवृत्त का कोण कितने अंश का होता है। फ्रेंड्स पहले आप समझेंगे अर्धवृत्त। अर्ध मतलब होता है आधा, वृत्त मतलब होता है वृत्त, यानी वृत्त का आधा भाग जो होता है उसे क्या बोलते हैं, अर्धवृत्त बोलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे आप एक वृत्त खींचते होंगे तो इसका एक केंद्र होता होगा, ठीक है। परिधि के एक सिरे से लेकर परिधि के दूसरे सिरे तक और केंद्र से होकर जाने वाली रेखा वृत्त को दो बराबर भाग में बांटती है। जैसे यहाँ पे ले लीजिए और केंद्र से होते हुए जाना चाहिए। देखिए ये आपका अर्धवृत्त हो गया, ऊपर आधा भाग और दोनों ये बराबर हो गया, अर्धवृत्त हो गया। फ्रेंड्स इस अर्धवृत्त यानी कि इसमें जो कोण बनता है, यानी कि जैसे यहाँ पे ले लीजिए, ये ऐसे बना दीजिए, ऐसे ये अर्धवृत्त पर बना कोण हो गया। अर्धवृत्त पर जो यहाँ पे कोण बनता है इसको आप याद रखना है कि अर्धवृत्त पर बना कोण हमेशा कितना अंश का होता है, नब्बे अंश का होता है। इसका नाम आप दे सकते हैं पी क्यू आर, ठीक है। तो आपका जो P Q P Q R हुआ, तो यहाँ पे आर जो होता है कितने अंश का होगा, नब्बे अंश का। देखिए फ्रेंड्स ये कोई ज़रूरी नहीं कि इसी प्रकार कोण बने, यहाँ पे आप ऐसे भी बनाएंगे, यहाँ पे लेके ऐसे यहाँ पे भी मिला देंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे जो कोण बनेगा ये भी आपका कितना अंश का होगा, नब्बे अंश का होगा। या इसको आप ऐसे भी मिला सकते हैं, यहाँ पे ऐसे ले लीजिए, ऐसे भी बनाएंगे तो यहाँ पे जो कोण बनेगा ये भी आपका कितने अंश का होगा, नब्बे अंश का ही होगा। तो सिर्फ आपको याद रखना है कि अर्धवृत्त पर बना कोण कितना अंश का होता है, नब्बे अंश का। इसके द्वारा कहीं पे भी बना दे, ठीक है, चाहे इस साइड बनाए चाहे ऐसे करके यहाँ पे बनाए, ठीक है, ये हमेशा कितने अंश का होगा, नब्बे अंश का। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको याद रखना है कि अर्धवृत्त का कोण, यानी कि यहाँ पे लिखना है आपको कि अर्धवृत्त पर बना कोण, बना कोण नब्बे अंश का होता है। बस इतना याद रखना है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में कई क्वेश्चन इससे पूछता है कि अर्धवृत्त पर बना कोण कितने अंश का होता है, तो इसे आप याद रखेंगे कि अर्धवृत्त पर बना कोण हमेशा नब्बे अंश का होता है। चलिए इस पे एक एग्जाम्पल लगाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके सामने एक एग्जाम्पल लिखे हैं, लिखा है कि कोण ए सी बी बराबर कितने अंश का है, अपने उत्तर के पक्ष में कारण बताएं। तो देखिए फ्रेंड्स ये अर्धवृत्त है, केंद्र से होकर जा रहा है, तो ये दो बराबर भाग में बांट रहा है। तो इसके द्वारा देखिए फ्रेंड्स पूछ क्या रहा है, कोण ए सी बी यानी कि सी का मान पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स इसका मान पूछ रहा है, तो देखिए फ्रेंड्स, ये अर्धवृत्त पर बना है तो अर्धवृत्त पर बना कोण कितने अंश का होता है, नब्बे अंश का, ठीक है, ये नब्बे अंश का होगा। तो आपका आंसर क्या होगा, इस तरह आप लिख सकते हैं कि कोण ए सी बी बराबर नब्बे अंश। अपने उत्तर के पक्ष में कारण, तो कारण लिखना है आपको, कारण कैसे लिखेंगे, कारण लिखेंगे कि अर्धवृत्त, अर्धवृत्त पर बना कोण नब्बे अंश का होता है, ये आपका कारण हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।